फरुखाबाद में मुंग फली लदे ट्रैक्टर रोके जाने पर भारती किसान यूनियर के राश्टर प्रवक्त राकेश टिकेट का गुसा भड़क उठा उन्होंने बीजेपी की डबल इंजन की सरकार पर जबरदस्थ हमला बुला राकेश टिकेट ने का कि मुंग फली लदे ट्रैक्टर को रोक कर किसानों को नुकसान पहुचाया जा रहा है उन्होंने किसानों की आई दोगुनी करने वारी सरकार के दावे पर सवाल उठाए राकेश टिकेट ने कहा कि बरसात का मौसम चल रहा है बरसात में ज्यादा देर उखने से फसल नम हो जाएगी राकेश टिकेट ने ट्वीटर पर वीडियो शेयर कर लिखा कि केंजर सरकार किसानों की समरिध्धी और आई दोगुनी करने की बात करती है दूसरी तरफ यूपी के फरुखाबाद में मुंगफली लदे ट्रैक्टर और अन्यवान रोक कर किसानों को नुक्सान पहुचाया जा रहा है फरुखाबाद में मुंग फली लदे ट्रैक्टर रोके जाने पर भारती किसान यूनियाई के राश्टर प्रवक्त राकेश टिकेट का गुसा भड़क उठा उन्होंने बीजेपी की डबल इंजन की सरकार पर जबरदस्थ हमला बुला राकेश टिकेट ने का कि मुंग फली लदे ट्रैक्टर को रोक कर किसानों को नुकसान पहुचाया जा रहा है उन्होंने किसानों की आयदोगुनी करने वारी सरकार के दावे पर सवाल उठाए राकेश टिकेट ने कहा कि बरसात का मौसम चल रहा है बरसात में ज्यादा देर रुखने से फसल नम हो जाएगी राकेश टिकेट ने ट्वीटर पर वीडियो शेयर कर लिखा कि केंजर सरकार किसानों की समरिध्धी और आई दोगुनी करने की बात करती है दूसरी तरफ यूपी के फरुखाबाद में मुंगफली लगे ट्रैक्टर और अन्यवान रोक कर किसानों को नुकसान पहुचाया जा रहा है